हेलो फ्रेंड्स, मैं Neeru Jindal Shriharicrochetknitting channel की तरफ से आप सब बहनों का अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। देखिए आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर दो कलर के ड्रेस लेकर आई हूँ। देखिए पूरी लेयर वाली ड्रेस है। इसके अंदर देखिए मैंने Ladoo Gopal ji का पटका और cap सारा कुछ बनाया है। देखिए इस ड्रेस को हम सभी size में बना सकते हैं। देखिए इस ड्रेस के अंदर मैंने स्टेप बाय स्टेप इस डिज़ाइन को सिखाया है और कैसे छोटे से लेकर बड़े तक हमने इसको कैसे बनाना है वो भी मैंने इसको बताया है। वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो देखिए बनाने से पहले आप एक बार सबसे पहले वीडियो को पूरा चेक कर लिया कीजिए, तो फिर आपको आइडिया हो जाता है कि हमने किस तरह से बनानी है। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए बनाने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को आपको पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया वो चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को दबाएं और ऑल पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। इसको अब देखिए ग्यारह नंबर के क्रोशे से बनाया, जो बेबी वूल होती है हमारी उसके उससे बनाया है। चलिए बनाना स्टार्ट करें। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने पाँच नंबर की चोली ले ली है। देखिए सभी चोली का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए अब हमें जो इसके नीचे डिज़ाइन स्टार्ट करना है, देखिए उसके लिए जो हमने घेरे का फर्स्ट राउंड बनाना है उसके लिए देखिए हमने क्या करना है, हमने तीन की चैन बना ली है। तीन की चैन बनाकर देखिए वहीं पे हमने एक डबल क्रोशिया और बनाना है। देखिए इस तरह से तीन से दो का एक, फिर लूप लेना है। नेक्स्ट चैन के अंदर देखिए हमने डबल क्रोशिया बनाना है, फिर एक डबल क्रोशिया उसी के अंदर दोबारा से बनाना है इस तरह से। देखिए एक चैन के अंदर हमारे पास दो डबल क्रोशिया हो गए, फिर नेक्स्ट के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, फिर उसी के अंदर दोबारा इस तरह से, फिर नेक्स्ट के अंदर पहले एक डबल क्रोशिया फिर दूसरा डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से हमने इस राउंड को कंप्लीट करना है। एक चैन के अंदर दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। देखिए चैन हम इसको बोलते हैं, जो हमारी ये नीचे डबल क्रोशिया की चैन होती है इसको, इसके अंदर एक चैन के अंदर हमने दो दो डबल क्रोशिया। चलिए इस राउंड को हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए अब ये हमारा लास्ट राउंड ख़त्म हो गया है। अब देखिए हमने जो हमने यहाँ पे तीन की चैन बनाई है वहाँ पे इसको हम यहाँ पे स्टिच कर देंगे, स्लिप स्टिच करते हुए ज्वाइन कर देंगे इसको इस तरह से। अब देखिए हमने क्या करना है, तेरह चैन बनानी है। दो तीन चार पाँच सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तेरह। देखिए तेरह चैन बनाकर हमने, देखिए इसके अंदर तो बना हुआ है, हमने एक चैन स्किप करेंगे, नेक्स्ट चैन के अंदर हमने इसको स्लिप स्टिच कर देना है इस तरह से। अब फिर से तेरह चैन बनानी है। चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। ये तेरह चैन बनाएंगे, नीचे से फिर एक, देखिए इस तरह से इसके अंदर तो हमने बनाए है, इसको स्किप करेंगे, नेक्स्ट के अंदर डालेंगे इसको क्रोशिया को और यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देंगे। देखिए इस तरह से हमारे ये रिंग से बन जाएंगे। और फिर से हमने तेरह चैन डालनी है। और फिर से हम देखिए जो हमारी ये चैन है बिल्कुल इसको हमने इस तरह से सीधा रखना है, इसको मतलब घुमाना नहीं है। अब नीचे से फिर एक स्किप करनी है और नेक्स्ट के अंदर थर्ड चैन के अंदर डालना होता है। देखिए इस चैन से तो हमने बनाना स्टार्ट किया है, दूसरी को छोड़ेंगे और इन नेक्स्ट में डालेंगे, एक पास वाली चैन को छोड़ देना है। देखिए इस तरह से करते हुए हमने पूरे राउंड में कर देना है। ये टोटल हमारे पास देखिए हमारे पास यहाँ पे अट्ठाईस डबल क्रोशिया थे चोली के अंदर, हमने यहाँ पे डबल डबल कर दिए हर एक के अंदर, तो हमारे डबल हो गए थे। हम एक एक चैन यहाँ पे स्किप कर रहे हैं तो हमारे अट्ठाईस के अट्ठाईस ही ये रिंग बन जाएंगे। तो फिर उसके आगे हम डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। देखिए अब हमारा देखिए लास्ट का आ गया है। देखिए हमारे पास अब ये एक चैन बची है। अब देखिए हमने इसके अंदर इसको यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, यहाँ से हम यहीं पे इसको क्लोज़ करेंगे इस वाले को। देखिए इसको हम यहाँ पे जोड़ देंगे इस तरह से। अब देखिए हमने क्या करना है, यहीं से स्टार्ट करेंगे। एक चैन बना ली है मैंने। देखिए हमने यहाँ पे तेरह चैन बनाई थी, देखिए तेरह चैन बनाई थी हमने। इसके अंदर फर्स्ट वाली जो हमारी चैन है उसके अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए चैन के अंदर बनाएंगे हम। देखिए एक, दूसरी चैन के अंदर दो सिंगल क्रोशिया बनाना है हमने। फिर थर्ड चैन के अंदर देखिए सिंगल क्रोशिया से तो एक बार हमने लूप ले लिया, दो बन गए हमारे, दो से एक, तीन, ये चार, ये पाँच, पाँच चैन पे पाँच हो गए हमारे सिंगल क्रोशिया। सिक्स चैन पे सिक्स सिंगल क्रोशिया हो गया। देखिए हमारा ये सेंटर का हो गया, तेरह है, छः इधर और छः इधर, ये हमारी सेंटर की चैन है सेवन्थ। देखिए इसके अंदर हमने तीन सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, एक, दो और तीन।
देखिए इस तरह से तीन सिंगल क्रोशिया बनाया। अब देखिए इस साइड के जो हमारे पास छः चैन है उसके ऊपर हमने छः सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, देखिए चार, पाँच और ये हमारी लास्ट की छः। देखिए छः सिंगल क्रोशिया हो गए हैं इस तरह से हमारे, इस तरह से दिखाई देने लग गए। अब देखिए हमने नेक्स्ट वाली जो हमारी चैन, देखिए इसको हमने इस तरह से सीधी पकड़ लिया है। अब देखिए इसकी फर्स्ट जो चैन है हमारी वहाँ पे देखिए फर्स्ट राउंड में ही थोड़ा सा हमें बाकी फिर इसके आगे देखिए हमारी चैन दिखाई देने लग जाती हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सातवीं चैन के अंदर हम तीन बार बनाएंगे। छः के अंदर हमने एक एक सिंगल क्रोशिया, सेवन्थ चैन के अंदर हमने देखिए तीन सिंगल क्रोशिया सेवन्थ के अंदर, और फिर इस साइड हमने छः है तो छः के अंदर छः सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। देखिए छः सिंगल क्रोशिया बना लिए हमने। देखिए इस तरह से बन गया है हमारा। अब फिर से देखिए इस तरह से हमने, देखिए मैं दोबारा से स्टार्ट करना बताऊंगी। फर्स्ट वाली चैन से, फर्स्ट वाली चैन से हमने स्टार्ट कर लेना है। एक, दो, तीन, के छः बना लिए हैं हमने। छः चैन पर ये सेवन्थ चैन है, सेवन्थ के ऊपर हमने छः सिंगल क्रोशिया बनाने हैं।
फिर से देखिए इसको हमने इस साइड टर्न कर लेना है। देखिए हमारे पास जितने चोली के अंदर डबल क्रोशिया थे उतने ही हमारे पास ये लूप बनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताईस और अट्ठाईस। देखिए अट्ठाईस लूप हमारे पास आएंगे। बहुत अच्छी ये जो लेयर है इसकी बनेगी। चलिए हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं इस राउंड को, तो फिर मैं आगे बताऊंगी आपको कि हमने आगे क्या करना है इसका। देखिए अब ये हमारी सारी जो हमने बनाए थे रिंग सभी के अंदर हमने कर दिया है। देखिए अब हमने इसका नेक्स्ट कलर लगाना है। देखिए इसको आप दो रंग, दो कलर, तीन कलर जिसमें भी बनाना चाहें आप इसको बना सकते हैं। देखिए ये मैंने लेमन और ये लाइट सा गाजरी सा कलर है ये लिया है। देखिए इसको अब हमने देखिए इस वाले लेमन को एक बार हमने यहाँ पे छोड़ेंगे। देखिए अब हमने क्या करना है, यहाँ पे नीचे से एक चैन छोड़ देना है, एक सिंगल क्रोशिया छोड़कर दूसरे वाले जो सिंगल क्रोशिया है हमारा, पहले हमने वहाँ पे वूल को अटैच करना है इस तरह से। अब देखिए इस वूल को अटैच करके हमने इसको और इसको दोनों को इकट्ठा ले लेना है और इसमें से एक बार इसको निकाल देंगे। देखिए ये वाला जो लेमन है हमारा यहाँ पे अटैच हो जाएगा जाकर। अब देखिए हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना देना है, यहीं पे इसी चैन के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए पहले तो हमने सिर्फ थ्रेड को अटैच किया था, अब देखिए ये एक काउंट करेंगे हम, आगे दो, तीन, चार, पाँच और छः। देखिए जो सेवन्थ चैन आ गई हमारी, उसके अंदर हमने फिर से तीन बनानी है, एक, दो, तीन सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, उसके अंदर हमने फिर से तीन, देखिए तीन बार बना लिया। अब फिर से हमने इस साइड छः, देखिए पहले हमारे पास तेरह डबल क्रोशिया थे, छः, छः, बारह और तेरह। देखिए हमारे सेंटर में दो बड़े थे, सेंटर में एक चैन पे तो हमने तीन बनाए थे, एक तो हमारी चैन थी, दो बढ़ गए, वो दो हम नीचे से छोड़ दिए, तो हमारे पास अब उतने ही स्टिच रहेंगे। देखिए एक, दो, तीन। देखिए अब हमारा जल्दी से हो जाएगा। फर्स्ट राउंड में ही थोड़ा सा हमारे पास जब हम चैन पर बनाते हैं थोड़ा टाइम लगता है। देखिए दो, चार, पाँच और ये छः। देखिए अब हमने ये वाली छोड़ देंगे, इसकी नीचे वाली और इसकी इसकी भी आगे हमारे देखिए एक छोड़ देंगे, इस वाली कली की और एक इसकी। हम नीचे से अब दो स्किप हो जाएंगे, थर्ड चैन के अंदर हमारा बनेगा। देखिए इस तरह से तीन, चार, पाँच, छः। अब सेवन्थ चैन में हमने तीन बार बनाना है। तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से छः सिंगल क्रोशिया छः चैन पर, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। देखिए छः हो गए। अब नीचे से हमने देखिए चैन स्किप करेंगे। देखिए साथ में इकट्ठा देखने में लग रहा है क्योंकि हमने इसके साथ साथ में ही साथ बनाते गए, इसको बनाया फिर इसको, तो कोई भी चैन बीच में गैप नहीं है। तो हम देखिए दो छोड़ेंगे, एक दो, एक इस वाली साइड की, एक इस वाली साइड की, एक दो, दो छोड़कर थर्ड चैन के अंदर हमने इस तरह से सिंगल क्रोशिया बना लेना है। छः बनाएंगे, तीन, चार, पाँच, छः। ये हमारी सेंटर की जो सेवन्थ चैन हो आएगी हर बार हम इसके अंदर तीन बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब इस साइड हमने फिर से टर्न करना है इसको, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। देखिए अब फिर नीचे से दो छोड़ देंगे, एक दो, थर्ड के अंदर हमने फिर से बनाना है। इस तरह से देखिए आगे आगे हमारा ये बनता जाएगा। चलिए हम इसको कंप्लीट करते हैं राउंड को। देखिए हमारा यहाँ पे राउंड ख़त्म हो गया। देखिए अब इसको हम यहाँ पे छोड़ देंगे। देखिए हमने दो चार पाँच छः बना लिए हैं, इसको यहाँ पे छोड़ेंगे। अब देखिए जो हमारा येलो वाला धागा था वो यहाँ पे है। अब देखिए हमने इसको यहाँ से पहले स्टार्ट करेंगे। हर बार हमने एक चैन छोड़नी होती है पिंक की। देखिए अब हम एक चैन छोड़ के नेक्स्ट चैन के अंदर इसको निकालेंगे। देखिए इस रिंग को निकाल लिया, इसको भी अब हमने पकड़ना है।
ताकि ये धागा, और देखिए दोनों रिंग में से इस तरह से मैं इकट्ठा डाल लेंगे। देखिए अब हमने देखिए इसको पहले खींच लेंगे, अब दोनों में से इकट्ठा निकाल लेंगे और फिर इसको खींच लेंगे और इसको भी खींच लेंगे। देखिए इस तरह से अब यहाँ पे अटैच हो गया है हमारा। देखिए अब हमने यहीं पे दोबारा से सिंगल क्रोशिया बना लेना है इस तरह से। अब फिर से देखिए हम छः काउंट करेंगे, दो तीन चार पाँच छः। देखिए हमारा यहाँ पे जब हम यहाँ पे तीन, एक चैन में तीन डालते हैं तो हमारे दो डबल क्रोशिया बढ़ते हैं हर बार, तो हम यहाँ से एक छोड़ते जाएंगे तो हमारे बराबर स्टिच रह जाते हैं। दो चार छः बना लिए। अब सेवन्थ जो हमारी चैन है उसके अंदर हमने फिर से तीन बनाना है। देखिए इस तरह से करते हुए हमने इस राउंड को कंप्लीट करते जाना है। देखिए इसी तरह से हम करेंगे, इसके हम नौ राउंड बना लेंगे। देखिए हमारा एक दो तीन, ये थर्ड राउंड है हमारा, तो हम नौ राउंड बना लेते हैं। चलिए मैं नौ राउंड बनाकर इसी तरह से आपको फिर दिखाती हूँ कि हमने आगे क्या करना है। देखिए अब हमने देखिए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः बना लिए। हर बार देखिए बस इस यही दो छोड़ देंगे, थर्ड में बनाएंगे। इस तरह से हमने करते जाना, सेम ही राउंड हमारा रिपीट होता जाएगा। बस नीचे से हमने दो छोड़ते जाने हैं। छः के बाद हमने सेवन्थ में तीन तीन सिंगल क्रोशिया बनाते जाने हैं। सारे राउंड हमारे सिंगल क्रोशिया के ही बनेंगे। चलिए हम इसके नौ राउंड बना लेते हैं। देखिए ये हमारा नाइन्थ रो है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दो चार छः सात आठ नौ। देखिए ये नाइन्थ रो में हमने क्या करना है, देखिए बनाना वैसे ही है, बस सिर्फ कॉर्नर में हमने सिंगल क्रोशिया बढ़ाने हैं। देखिए यहाँ से वैसे ही बनाने हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। देखिए जो सेवन्थ चैन में हम पहले तो तीन डबल सिंगल क्रोशिया बनाते थे, अब देखिए हमने एक दो तीन, तीन सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद एक चैन बनानी है, फिर से यहीं पे तीन सिंगल क्रोशिया हमने और बनाने हैं। अब देखिए हमने वैसे ही छः सिंगल क्रोशिया बना देने हैं। अब देखिए हमने दो नीचे से स्किप करनी है, फिर इस साइड चार, पाँच, छः। अब सेवन्थ में हमने एक, दो, तीन सिंगल क्रोशिया बनाकर एक चैन बनानी है। फिर से हमने तीन सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। अब देखिए हमने उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ठीक है, फिर से हमने स्किप करने हैं दो। दो, तीन, एक चैन, फिर से तीन, छः सिंगल क्रोशिया हो जाएंगे। देखिए एक चैन के अंदर हमारे पास इस तरह से देखिए हमने इस राउंड को पूरा कंप्लीट कर लेना है। अब हमने यहाँ पे एक छोड़नी होती है। देखिए छः बना लिए हमने, दो, चार, पाँच, छः। अब देखिए हम इसको यहाँ पे जो हमारी ये फर्स्ट वाली है इसके अंदर इसको स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। अब इसको हमने कट कर देना है। देखिए अब चोली की बीडिंग करनी है हमने। देखिए इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे। वैसे मैंने पहले भी काफ़ी बार बताया हुआ है। देखिए इस तरह से देखिए इसकी जो बीडिंग है हमने एक चैन बना ली। अब एक, दो, तीन, तीन चैन बनाकर इसको यहीं पे हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब नेक्स्ट चैन के अंदर जाना है, फिर पहले सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चैन, फिर से सिंगल क्रोशिया। अब नेक्स्ट वाली चैन में पहले यहाँ पे सिंगल क्रोशिया। देखिए जो हमारे पास राउंड का राउंड बनाते हैं, जो ये हमारे सिंगल डबल क्रोशिया होते हैं, इसकी एक एक लाइन में हमने बनाना है। पहले देखिए सिंगल क्रोशिया बनाना है नेक्स्ट लाइन में, फिर हमने तीन चैन बनाकर वहीं पे एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब हमने नेक्स्ट लाइन में जाना है, फिर यहाँ पे अब हमने यहाँ पे जाना है। देखिए इस तरह से थोड़ी सी फ्रिल टाइप सी बन जाएगी ये, तीन चैन बनानी है। अब इसी पे फिर से हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब देखिए हमने यहाँ पे तीन चैन बनाकर एक एक को स्किप करेंगे सेकंड के अंदर। देखिए हमने यहाँ पे ही बनाएंगे पहले कॉर्नर पे इस तरह से। अब देखिए हमने तीन चैन बनानी है, फिर नेक्स्ट एक चैन स्किप करेंगे उसके सेकंड के अंदर, फिर तीन चैन बनानी है, एक स्किप करेंगे, फिर तीन चैन। देखिए अब कॉर्नर पे हमने तीन चैन बनानी है पहले, फिर यहीं पे हमने इसको इसी जगह पे इसी लाइन में हमने दोबारा से एक सिंगल क्रोशिया, जैसे देखिए अब हमने इस साइड किया था वैसे ही हम इस साइड भी कर देंगे। इस तरह से हमारी ये ड्रेस बन गई है। देखिए इसको सेटिंग कैसे करनी है, देखिए हमने कुछ नहीं करना, इसको इस तरह से पकड़कर सेट कर लें। देखिए इस तरह से ये अपने आप ही फोल्ड हो जाएगी। देखिए इस तरह से एक एक लीफ को पकड़कर देखिए एक तो हमारे ये भी सेट हो जाएगी इस तरह से। देखिए अपने आप ही बैठ जाती है। देखिए इसकी कितनी अच्छी जो लेयर है वो बनकर आई है। देखिए इसकी चोली की बीडिंग कर दी है। देखिए ये ड्रेस बनकर हमारी रेडी हो गई है। देखिए इस तरह से हमारी ये ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। देखिए अब मैं इसकी जो cap है वो बनाना सिखाऊंगी आपको। देखिए इस तरह से हमने पहले हमने चैन बनानी है, एक, दो, तीन, तीन चैन बनाकर हमने देखिए इसको यहाँ फर्स्ट वाली चैन के अंदर इसको इस तरह से निकाल लेंगे। अब हमने तीन चैन बनानी है। तीन चैन बनाकर देखिए जो हमारा पास ये रिंग बनकर आया है इसके अंदर हमने डबल क्रोशिया करेंगे। एक, देखिए जो हमारा तीन की चैन बनाते हैं वो भी डबल क्रोशिया में ही काउंट होता है। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। देखिए पाँच नंबर के लिए मैं हमेशा ग्यारह लेती हूँ। ग्यारह डबल क्रोशिया बनाने के बाद देखिए जो हमारी तीन की चैन है यहाँ पे फर्स्ट के ऊपर हमने इसको स्लिप स्टिच करना है इस तरह से। अब हमने देखिए फिर से इसकी दो चैन बनानी है। दो चैन बनाने के बाद हमने देखिए अब हमने दो चैन बनाकर देखिए उसी चैन के अंदर दोबारा से हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। अब हमने देखिए हर एक चैन के अंदर दो दो हाफ डबल क्रोशिया बना लेने हैं इस तरह से। कि हमारे पास ग्यारह डबल क्रोशिया थी, ग्यारह के ऊपर हमारे पास अब बाईस डबल क्रोशिया हो जाएंगे, ट्वेंटी टू। देखिए दस, तीन नंबर के लिए हमने दस डबल क्रोशिया बनाएंगे तो हमारे पास बीस हो जाएंगे। छः नंबर के लिए हम बारह बनाएंगे तो चौबीस हो जाएंगे। इस तरह से देखिए हमने एक एक का डबल क्रोशिया यहाँ से कम करना है। देखिए बाकी आप अपने Ladoo Gopal ji का जो सिर होता है उसको नाप लें कि कितना आएगा। चैन बनाकर भी नाप सकते हैं आप।
देखिए अब हमने क्या करना है, देखिए इस तरह से अब हमने दो चैन बनाएंगे। अब हम देखिए सिंगल क्रोशिया का राउंड डालेंगे जैसे हमने ड्रेस के अंदर डाला है। देखिए ये वाला मैं राउंड इसी से डाल दूंगी। अब हमने देखिए कोई भी इंक्रीज़ नहीं करना, हर एक चैन पर एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। अब हमने इसको यहाँ पे अटैच कर देना है। अब हमने देखिए दूसरा कलर लगा लेना है। अब हमने उसके साथ पहले इसको एक चैन बना लेंगे कि अब इसको खींच लेना है। अब नेक्स्ट चैन के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। हर एक चैन के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाना है, कोई भी अब हमने बढ़ाना नहीं है। इस तरह से देखिए हमने चार पांच राउंड इस तरह से लगा लेंगे। इसके बाद हम लेमन कलर का लगाएंगे, फिर हमने इसी पिंक कलर का लगाना है। इस तरह से हम इसको चार पांच राउंड लगा लेते हैं, तो फिर मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। देखिए अब हमने देखिए मैंने इसके अंदर एक दो तीन चार चार राउंड बना लिए हैं हमने सिंगल क्रोशिया के, दो ऊपर थे हमारे। देखिए अब हमने देखिए दो सिंगल क्रोशिया बना लिया है। ये हमारा लास्ट राउंड है। थर्ड चैन के अंदर हमने एक दो, देखिए दो सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद इसी के अंदर दोबारा से फिर दो इस तरह से बना लिए हैं। फिर से हमने नेक्स्ट एक दो तीन, तीन सिंगल क्रोशिया बना लिए हैं। अब फोर्थ के अंदर देखिए दो बन, बनाकर थर्ड के अंदर दो बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया, फिर से हमने एक दो चैन बनाएंगे, दो चैन बनाकर दोबारा से इसी के अंदर फिर से दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। चार सिंगल क्रोशिया हो गए टोटल हमारे दो चैन। फिर से नेक्स्ट देखिए दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। अब थर्ड के अंदर दो सिंगल क्रोशिया, दो चैन, फिर से दो सिंगल क्रोशिया और फिर से नेक्स्ट दो सिंगल क्रोशिया थर्ड के अंदर। देखिए इसको हम कट कर देते हैं। दो सिंगल क्रोशिया, दो चैन और यहीं पे फिर से दो सिंगल क्रोशिया। देखिए इसको हम हर साइज़ में बना सकते हैं, इस cap को भी और ड्रेस को भी। देखिए वो मैं आपको बताऊंगी कि छोटा बड़ा हमने कैसे करना है इसको। देखिए अब हमने यहाँ पे एक बनाया, देखिए अब हमने यहाँ पे एक बनाकर यहाँ पे एक बना लेंगे। देखिए जो हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था इसके अंदर बना लेंगे हम। अब एक, दो, इसको देखिए हमने यहाँ पे स्टिच कर देंगे और अब इसको हम कट कर देंगे। देखिए इसको अच्छे से हमने अंदर करके सेट कर देना इसको।
देखिए इस तरह से हमारी जो cap है बनकर रेडी हो गई है। देखिए देखिए इस तरह से मैंने अपने माधव को ड्रेस पहना दी है। देखिए इस तरह से ये उनकी cap है। देखिए बिल्कुल फिट आया है जो इनका जो नाप है। देखिए इस तरह से देखिए ड्रेस की जो घेरा है और लेयर है, देखिए कितनी प्यारी बनकर आई है। देखिए ये आपने चार नंबर और पाँच नंबर के लिए आप इतना बनाएं, तीन से लेकर पाँच नंबर तक आप इतना घेरा बना लें। देखिए छः नंबर के लिए अगर आपने बड़ा बनाना है तो आप बड़ा भी बना सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ ये इसका कितना डायमीटर बनकर आया है इस ड्रेस का। देखिए इसका दस इंच डायमीटर बनकर आया। देखिए अगर आपने छः नंबर के लिए भी इतना चाहिए तो इतना रख सकते हैं। अगर आपने थोड़ा सा भी बड़ा करना है छः नंबर के लिए तो आप एक राउंड और बढ़ा लें, तो उससे ग्यारह इंच का तकरीबन ग्यारह इंच के करीब राउंड बढ़ जाएगा, क्योंकि हमारी चोली भी बढ़ेगी। अगर हमारी चोली बढ़ेगी तो देखिए हमारे पास ये एक ये कली भी बढ़ जाएगी। अगर देखिए दो नंबर एक नंबर के जीरो से एक नंबर के लिए जीरो के पास देखिए हमारे पास चार चार आठ सोलह हमारे पास सोलह डबल क्रोशिया होते हैं जीरो नंबर के लिए और एक नंबर के लिए। सोलह के ऊपर देखिए हमारी जितनी चोली पे हमारे पास डबल क्रोशिया होंगे ये हमारे पास उतने ही बनकर आएंगे। देखिए चोली पे हमारे पास सोलह होते हैं तो आप फर्स्ट राउंड का जो घेरा बनाया है मैंने उसको डबल कर देंगे हम, सोलह दूना बत्तीस हो जाएंगे। तो हमारे पास एक एक हमने स्किप करके बनाया तो हमारे पास जीरो और एक के लिए सोलह बन जाएंगे। तो दो नंबर के लिए जितनी आपके पास चोली होगी उसी हिसाब से। बट देखिए जीरो नंबर के लिए हमने क्या करना है, देखिए जो हमने यहाँ पे चैन बनाई थी, यहाँ पे तेरह चैन बनाई थी जीरो एक और दो के लिए, हमने आपने इसके अंदर नौ चैन बनानी है। देखिए हमने इवन नंबर में नहीं बनानी, जो चैन बनानी है वो ओड नंबर में बनानी है, जैसे सात पाँच सात नौ ग्यारह तेरह इस तरह से। तो आप उसके अंदर देखिए नौ चैन बना लें। और अगर छः नंबर के लिए आपने घेरा बड़ा करना है तो आप इस तरह से भी बड़ा कर सकते हैं, आप पंद्रह चैन बना लें। पंद्रह चैन बनाने की पंद्रह चैन बनाएं और एक यहाँ से एक राउंड बढ़ा लें इस तरह से। इस तरह से देखिए आपने उससे बड़ा बनाना है सात नंबर के लिए आठ नंबर के, तो आप इसके अंदर इक्कीस चैन बना लें। इक्कीस चैन बनाकर आप इसके अंदर दो राउंड और बढ़ा लें, दो तीन राउंड और बढ़ा सकते हैं। तो देखिए आपने जो चोली भी हमारी इस चोली के अंदर भी एक यहाँ से घेरा आप बढ़ा सकते हैं।
देखिए अगर चोली का ये घेरा बढ़ाएंगे तो हमारे पास ये काफ़ी ज़्यादा बनकर आएगा, इसलिए चोली के अंदर हम एक ही देते हैं जिसको हमने डबल करना होता है। सारे चाहे आप कोई भी साइज़ में बनाओ उसको। देखिए हमने क्या करना है, चोली के बाद फर्स्ट जो घेरा है हमारा उसको डबल कर देना है, क्योंकि जितने चोली पे हैं उतने ही हमारी ये लेयर बनकर आएगी। इस तरह से आप इसको बनाते जाइए। देखिए बड़ी ड्रेस के लिए हमने किसी इसी तरह करना है। अगर आपने आठ नंबर के लिए बनाना है तो आप इसके अंदर नौ नंबर दस नंबर के लिए आप पच्चीस चैन डाल लें यहाँ से। इस तरह से हमने इसको बनाना है। ज़ीरो नंबर के लिए, एक नंबर के लिए और दो नंबर के लिए आप इसके अंदर नौ चैन डाल लें। चलिए मैं इसके अंदर आपको muffler बनाना बताऊंगी। छोटा सा muffler भी बना देते हैं हम। देखिए इसके अंदर हमने क्या करना है, देखिए इस तरह से हमने सबसे पहले चैन बनानी है हमने। देखिए आपने इस तरह से नाप लेना है चैन को। देखिए इस तरह से हमने चैन को नाप लेना अपने ठाकुर जी के लिए। देखिए हम इतनी सी चैन को अब कट कर देंगे, चाहे आप एक कलर का बना लें चाहे आप दो कलर का बना लें। देखिए अब हमने इसको दो चैन डालकर इसको यहीं से टर्न करेंगे। देखिए दो चैन तीन चैन छोड़कर हमें यहाँ से सिंगल क्रोशिया बना डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए पूरी चैन के अंदर हम इसके अंदर डबल क्रोशिया बना लेते हैं। चलिए इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ डबल क्रोशिया बनाकर। देखिए इस तरह से हमने इसको यहाँ से कट कर दूंगी मैं इसको। देखिए अब इसकी हम बीडिंग कर देंगे। देखिए इसको इधर से स्टार्ट कर लेंगे। देखिए जो हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया ये मैं पहले वाला इसके अंदर से हमने देखिए पहले तीन चैन बनाएंगे। तीन चैन बनाकर देखिए हमने यहाँ पे दो तीन चार पाँच छ सात आठ, आठ देखिए डबल क्रोशिया बना लिए। अब हमने तीन चैन बनानी है। तीन चैन बनाकर इसको यहीं पे स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। देखिए स्लिप स्टिच करने के बाद देखिए नेक्स्ट चैन पे हमने सिंग, सिंग, सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब सारा सिंगल क्रोशिया बनाकर ले जाएंगे हम इसको। किस तरह से ये हमारा बन जाएगा नीचे।
देखिए इसको, इसकी कोई लंबाई का वो नहीं है, आप अपने हिसाब से जितना भी इसको बड़ा छोटा बना सकते हैं उतना बना लें। देखिए अगर आप जीरो नंबर एक नंबर के लिए बना रहे हैं तो हमने ये वाला जो राउंड है इसको भी हमने हाफ डबल क्रोशिया से ही बनाना है। चाहे आप देखिए दो राउंड इसके सिंगल सिंगल क्रोशिया से ही बना लें, एक इसका एक इसका, क्योंकि बहुत छोटा होता है उनका जो पटका बनेगा। चलिए मैं इसको यहाँ तक सिंगल क्रोशिया कर लेती हूँ पहले। के अब हमने देखिए हमारे पास ये दोनों धागे हैं, इसको इस साइड कर लेंगे और इसको इस साइड कर लेंगे। देखिए इस तरह से। तो अब हमने देखिए पहले देखिए इसको यहाँ पे सिंगल, इसका डबल क्रोशिया के अंदर, इसके अंदर इस तरह से पहले सिंगल क्रोशिया बनाना है, बाद में तीन चैन बनाएंगे हम। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए इधर हमने जितने बनाए थे हम उतने ही बनाएंगे। दो, चार, छः, सात, आठ। एक तो हमने तीन की चैन बनाई थी, उसको भी काउंट करेंगे। दो, चार, छः, सात और आठ। कि आठ बनाने के बाद हमने तीन की चैन बनाकर इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच किया था यहाँ पर। अब देखिए इसको हम यहाँ पे कट कर देंगे। अब देखिए जो हमारे पास ये एक्स्ट्रा, इसको भी कट कर देते हैं। देखिए इस तरह से जो हमारा मफरल बनकर तैयार हो गया है। देखिए इस तरह से जो हमारे Ladoo Gopal ji का मफरल बनकर तैयार हो गया है। देखिए हम इसको इस तरह से दे देंगे इसको, बाकी आप अपनी चॉइस है जैसे मर्ज़ी इसको पहना सकते हैं मफरल को। देखिए इस तरह से हमारे लड्डू, हमारे माधव बिल्कुल रेडी हो गए हैं। देखिए इस तरह से।
देखिए आपको हमारी ये Ladoo Gopal Ji की ड्रेस की वीडियो पसंद आई, प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.